नमस्कार दोस्तों मैं अस्ट्रोलेजर डॉक्टू प्रेक्वा शर्मा आप सबका हमारे चैनल प्रेम स्वाजर पे हार देख स्वागत करता हूं और हमेशा की तरह आज भी हाजर हूं आपके लिए आज का राशिफल आज का पंचांग लेकर के आज के राशिफल आज के डेलि के स Tar quirky है ग्रहों का गोचर आपके जीवन को कैसे प्रभावित करें इस चीजा की चर्चा हम हर रोज करते हैं लखी number क्या हैं लखी color आपके क्या हैं ओनासा उपाय की जीवन के अंदर मैंने बेहतर बदलाव लेका siya कोई po आज 28 अगस्त 2020 दिन शुक्रवार शुकल पक्ष की दर्शमी तिति सुभा के आठ बज़कर के 40 मिनट तक रहेगी तक पस्चाथ इकाध्शी तिति प्रादाम हो जाएगी मूल नक्षत्र दपैर के 12 बज़कर के 49 मिनट तक बना रहेगा उसके बाद पूर्वा शाड़ा नक्षत्र शुरू होगा प्रीति योग शाम के 4 बज़कर के 6 मिनट तक बना रहेगा तत पस्चाथ आईश्मान योग प्रादम होगा गर्व करन का प्रभाब सुबह के 8 बज़कर के 49 मिनट तक रहेगा वैं उसके बाद वनिज़करन शुरू होगा चंद्रमा का संचार धनु राशी में रहेगा गंडमूल का योग दुपएर के 12 बज़कर के 49 मिनट पे खत्म हो जाएगा वैं उसके बाद कोई गंडमूल का योग नहीं बनता है पंच का योग आज भी नहीं बनता है राहु काल अशुब समय सुभा के 10 बजकर के 40 मिनट से दपहर के 12 बजकर के 20 मिनट तक यमगंदम काल दपहर के 3-34 से लेकर के शाम के 5 बजकर के 10 मिनट तक का समय ये दोनों समय राहु काल और यमगंदम काल अशुब माने जाते हैं शुब घटियों की auspicious moments की auspicious timings की हम बात करें सुबह 7 बजकर के 37 मिनट से सुबह के 10 बजकर के 40 मिनट तक दिपहर के 12 बजकर के 36 मिनट से लेकर के दिपहर के 2 बजकर के 2 मिनट तक का समय हर कार्यक के लिए बढ़िया साबित होगा वर्गोस कन्यरा शिवालकले सिगनी केंटेंडर जर्ट ओरियंटर रहेगा तशको जो लोग आज के दिन पैदा हुए हैं उन सब के लिए धेर सारी शुब काम है लोग 28 अगस्त 2020 को जिनका जनम दिन है जो किसी भी साल के 28 अगस्त को पैदा हुए है तो उन सब के लिए विश्ची आल वेरी वेरी हैपी बर्डे और मैनी मैनी हैपी रिटर्न्स आप दे गौड़ डिस यूओ जब हम राशियों की चर्चा करते हैं तो वहां मकसर चर्चा करते हैं कि बिसिकली क्या है नक्षत्रों का प्रभाव आपकी जीवन पे किस कदर पड़ता है स्थे से लेके मीन राशी तक हो एरी से लेके पाइसेज राशी तक हो सभी राशी वनां के लिए जो राशिस फल है कैसे प्रभावित करेगा हम चछा करेंगे शुक्रवार का दिन है शुक्रवार की दिन अगर संभब हो सके गाये को हरा चराय, चाला खिलाई आजा सके धर्मसदल में देशी घी का आटे का चीनी का दान दिया जाए या घर किसी गरिप को दे दिया जाए ! और ओम द्राम द्रीम द्राम सह शुक्र है हमें मंत्र का उचारन किया जाए लक्षमी चालीसा लक्षमी कवच का पाठ किया जाए प्रभु परसंद होते हैं और आपके कारियों को निर्विगन संपन करने में आपकी मदद करते हैं हम बात करेंगे सभी राश्यों की सबसे पहले बात करते हैं अरियंस मेश राशी वालों के लिए आज गे राशी फल लिए अजय कि दधन को लेकर लक्सात दे सकती है कई से फसंवा पैसा अपका निकल सकता है पुंजी निवेश के नई-ने तरीके दिमाग में आ सकती है नहीं रहे आपको मिल सकती हैं नहीं सुझाओ आपको मिल सकते हैं रिष्टों को लेके मन की चैन अनन्द बढ़ेगा कोई रिष्टेदार या आपका प्रेमी मितर कोई आपको बहुत अच्छी खबर भी सुना सकता है विदेश से सबंदत कारियों में मिलेगी सफलता भूमे से सबंदत विवादों से भी आपको रहात मिलने के बनते हैं यूँ आज का उपाई क्या बनता है आज के दिन आप किसी भी ग्रीव ब्रजुर्ब औरत को अगर सिफेद रंग का कपड़े का दान देते हैं और किसी दूसरी ग्रीव औरत को रिफाइंड ओयल कोई देते हैं किल्याम होगा अब बात करेंगे टॉरियंस विश्यव राशी वालों के लिए आज का राशी फ़ल दिन की शुरुआत अच्छी खबर के साथ होगी सेथ सुदरेगी, confidence बढ़ेगा, अंदाज के अंदर बेतरी आएगी gut feeling, strong होगी, presentation की skills इंप्रूब करेगी बाते करने का अंदाज खुद को भी अच्छा लगेगा, दूसरों को भी भाएगा काम, अगर कोई रुका हुआ था, कही काम के अंदर कोई परशानी चल रही थी, उसके रास्ते बढ़ने शुरू हो जाएगे, काम होना शुरू हो जाएगा, अगर आप जॉब में हैं तो जॉब के अंदर बेतरी के योग बनते हैं, आपके बॉसस आपके उपर खुश हो सक करने को देंच सकते हैं, अगर कोई काम को लेकर लेकरक्ण की इमीद करते हैं, आस सम्भ है, किसी काम में कोई लगए थ आपको प्रशानी आ सकते हूँ, वह काम भी निर्वीधान से बढ़ हो गया, लब बड़ के लिए परेमी यूगलों के लिए उतम साबित होगा, परेम निकार लाने के प्रयासों में मिल सकती है सफलता शाम यकीनन बहतर वीतेगी बस आपको ध्यान कहा रखना होगा एक अपने बिलॉंगिंग्स कहा रखना होगा खर्चों पे नियंतरण रखके चलना होगा घर प्रिवार के लोगों का साथ दे के अच्छे लिस्नर बनके चलना आपके लिए क्लियान करी है अज के दिन गाइतरी कविच का पाथ आपके लिए क्लियान करी है जेमिनाई जो जेमिनियन्स के लिए मितुन राशी वालों के लिए आज का देनिक राशी फल समय कहता है भूमी से सबंदत कारियों में मन भी लगेगा और उनको कर पाने में सफलता भी बिल्ले के योग बनते हैं घर प्रिवार के अंदर कोई मेंबर विशेश-खुशी का आरन बन सकता है को अपको बडि अच्छी गैड़ दे सकता है जरूरी थोड़ी है कि आप बड़े है आपकी बात ही सही concrete उसकती हैं आप अपनी सेहत के प्रती पुरी जाग रुपता बना के रखेंगे, सेहत के अंदर सुधार भी आपका बड़ेगा, प्रिवार के अंदर कोई खुश खबरी आने के यूग भी हो सकते हैं, घर में किसी रिष्टेदार का, किसी ऐसे रिष्टेदार जिनको आप बहुत चाहते हों, उनके call आजाए, उनका कोई message ऐसा आजाए, या कहीं से कोई ऐसी खबर प्रिवार के अंदर आजाए, जो पूरे प्रिवार को खुश ही दे दे, वहां इत्यादी पर आप खर्चा करने की योजनाई बना सकते हैं, जा खर्चा कर सकते हैं, घर की साजों से जावट के ओ लोग आपका undue advantage ले सकते हैं, misunderstanding create हो सकती है, तो उस चीज का ध्यान आपको स्वहम रख के चलना होगा, वादों विवादों में, confrontation में बच के चलना और खुद के कामों के बारे में खुद concerned हो के चलना आपके लिए लागकारी रहेगा, आज की दिन आपको उपाई क्या करना होगा, अपने गुरुओं के द्वारा, जिस धर्म को भी आप मानते हैं, जिनकी पुजा करते हैं, उनकी पुजा अर्चना कीजीगा, और दूसरा, अब कोशिश कीजीगा, कि चार डिफरेंट लोगों को दूद, मिश्री और इलहची देदेजीगा, quantity शर्दा के मतावेग केंसेरियल्स, करकरशी वालों के लिए आज का राशिफ़ग कोई पैसा फसा हुआ था, पैसा निकलाएगा, कहां पैसा लगाना है, उसके रास्ते मिल जाएंगे, किसी की गाइडेंस आपके जीवन में बहुत अच्छा उत्थान लेके आ सकती है, मूर स्विंग्स को बहुत बहुत बेतर बना सकती है, भले ही आप अपना स्विंग्स बहुत अच्छा ध्यान नहीं रख पाएंगे, कुछ जाने में गलती कर बेठेंगे, कामों की तरफ बहुत व्यस्तता बनाके रखेंगे, कहीं न कहीं हेल्थ आपकी इग्नूर हो जाएगी, मगर रिष्टे हर मोर पे आपका साहत देने वाले होंगे, बले ही प्यार के हो या परिवार के हो, किसी रिष्टे कुले के मन बेहत खुश हो सकता है, सेथ का ध्यान लखना है, अपना काम किसी पर ओवर डिपेंडेंट, ओवर कॉंफिडेंट होके नहीं चलना है, और गाड़ी मांगी हुई किसी को देने से प्रहेस करना है, आज के दिन का उपाय आपके लिए क्या बनता है, अगर किसी भी अपाहे सिव्यक्ति को भुजन करवा सकें, और अपनी पॉकेट में दो गोमती चकर प्वित्र जल में धो करके लाल कपने में लेपेट के अपने लियोस, सिंग राशी वालों के लिए ब्यानिक राशी फ़न के समय क्या कहता है, तन, मन वे धन की स्थिति, सुदरगी, दिन की शिरुवात बिच्छी ख़बर के साथ होगी, और दिन की स्मापती भी बहत्र होगी जमी जयदात से भी लाग होगा, इन्वेस्टमेंट किसी भी रहरे में हो, स्पेकुलेशन में हो, प्रॉपर्टी में हो, या किसी और चीज में हो, आपको कोई न कोई गेंपोल स्थिति पैदा कर सकते हैं, प्रेम के रिष्टों के अंदर बेटर्मेंट के योग बनते हैं, थोड़ी सी चिंता हैं, किस बात की रहेंगी, वर्क प्लेस पे कुछ अबलिगेशन ज्यादा हो सकते हैं, प्रेशन ज्यादा हो सकते हैं, आपके बॉस्स की जो है, आपसे अक्स्पेक्टेशन ज्यादा हो सकते हैं, अगर आपका अपना काम है, तो वहां आपको हो सकता कि क कुछ नो कुछ dissatisfaction अपने काम में बनी रहे दूसरा यात्रा का मिले जुले प्रभाब ही रहेगा अपने काम के सीकर्ट किसी के साथ शेयर ना करें अगर किसी भी विवार के मेंदर की सेहित कर कोई कारण ऐसा पनता है थोड़ी बहुत कोई परशानी आती है सर्फ एडिकेशन से बचते हुए मेडिकल अटेंशन देते हुए चलेंगे तो कोई सी भी परशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा आज की दिन दो चीज़े करने हैं दो फल किसी कन्या को दे दें दूसरा दो किसमों की मेडिसाइन किसी भी ग्रीग जरूतमंद जिनको जरूरत हो मेडिसाइन की आपको दे दिजिए अब बात करेंगे वर्गूस कन्य राशी वालों के लिए दैनिक राशी फल के दिन के शुरुआत बढ़ी अच्छी खबर के साथ होगी विदेश से शुप समाच चार मिलने के बनते हैं यो यात्रा छोटी जब लंबी कल्यानकारी साबित होगी फसिल हुए पैसे निकल सकते हैं पुझी निवेश के रास्ते बन सकते हैं प्राणी इन्वेस्टमेंट आपके लिए गेंफुर स्थितियां पैदा कर सकते हैं कोई पॉलसी मेच्यूर होके अपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाए कई से उमीद भी नहोंगे किसी से पैसे लेने थे अब लगता था इतने स यह साल हो इब कbot आने अचानक आपने फोन किया और वो पैसे आ गया तो कही से धन लाब के यूग हो सकते फसन पैसे निकल सकते हैं और मांसिक वे शरीरत बहतरी के बनते हैं यूग बस कहीं न कहीं भूल जानेränं जाने में किसी भी तरीके की आप काड़तल पर नाकर बैठ लगा लें। नमबर टू एक बार का खाना सिर्फ ढखके खा लीजे। नमबर तीन बाइं हाथ से पक्षियों को रूम रांग राहुए नमय मंतर जबते हुए एक इस बार पक्षिय को डाल गए। अब बात करेंगे लिबरंस। तुला राश्ची वालों के लिए आज के राश्ची फलके। दिन की शुरुआत बहुत अच्छी ख़बर के साथ हो सकती है। किसी तरफ से अच्छी ख़बर का अंदेशा हो सकता है। लेंदेन को मसलों को निव्टाने के लिए आज आपका धिमाग बुरी तेजी से काम करेगा और सोर्षज भी वैसे ही वनेगे। काम को लेकर के बहुत बहुत बहुतरी के बनते हैं योग। अगर कोई काम किसी भी डिपार्टमेंट से लेटड लटका हुआ है कहीं उसका समधान नहीं मिल रहा था आज उसकी समधान मिलने के योग भी बनते हैं। समाज में किसी प्रतिष्ठत व्यक्ति से नामी व्यक्ति से मुलाकात के योग को भी दकारा नहीं जा सकता है। अगर आप किसी प्लिटिकल फीर्ड के साथ जुड़े हुए हैं अपने समय का पूरण लाग अर्जित करने में कामियाब रहेंगे। कोई अपोजिर्ट सेक्स का व्यक्ति बड़े अच्छे मन से अच्छी भावन से आज आपके लिए मददगार सिध्ध हो सकता है। आपको उपाई क्या करना होगा। चने की ताल दूप किसी भी ग्रीव जरूरुतमन को देना जा ग्रीव जरूरुतमन ब्रामन को देना या फिर धर्म स्थर में देना कल्यांका लिया। अब बात करेंगे स्कॉर्पियंस। वरिष्चिक राशी वालों के लिए आज के राशी फलकी। दिन के शिरुआद अच्छी ख़बर के साथ होगी। यात्रा के लिहाज से समय उत्तम बीतेगा। मान समान याश के अंदर बढ़ोतरी होगी। धर्म कर्म के कामों में रुची बढ़ेगी। जुबान से निकली हुई बातें सत्या हो सकती है। अनर्जी लेबल हाई रहेगा। बड़े हलफुल रहेंगे। मगर फिर भी लोग आपका undue advantage ले सकते हैं या आपको let down करने के कोशिश कर सकते हैं। अपनी belongings का ध्यान रखके चलिएगा। अगर कोई case कोट में लगा हुआ है। किसी decision पे है तो माली जीगा चीजें favorable होने की संभावना हो सकती है। अगर किसी के साथ कोई misunderstanding चल रही थी वो दूर भी हो सकती है। मगर किसी व्यक्ति के साथ किसी चीज की जहां जरूरत नहीं है कंफ्रेंटिशन में पढ़के रिष्टों में ख्राबी भी आसाथ है। यानि कि रिष्टों को लेके समय रहेगा मिले जुले प्रभाव का। आज क्या करना होगा। दो डिफरेंट लोगों को एक किर्नर हो दूसरा कोई ब्लाइंड व्यक्ति हो उनको भोजन करवा दीजेगा। बस ध्यान इस बात कर रखिए कि भोजन के अंदर राइस ना हो। राइस को छोड़ करके आप खिला दीजिए। अब बात करेंगे सजिटेरियन्स धनु राशी वालों के लिए आज के राशी फलती। समय कहता है मान समान यश के अंदर बढ़ोतरी होगी। मिजाज बहुत अच्छे रहेंगे, मूड स्विंग्स बहुत बेतर बनेंगे, आपके अंदाज की लोग तरीफ करेंगे, काम की तरीफ करेंगे, काम के अंदर अनन्द भी आएगा, जो काम अपने पास्ट में किया होगा, उसकी रिजल्ट भी दिखाई देंगे, जो आज करे दिखा में, आप भी नए समय खरीजने के योग बना सकते हैं, तो ध्यान कहाँ रखना होगा ? दो चीजों पर रखना होगा एक अपने खर्चों पर के नियंत्रण करना होगा अपनी पाकिने साफशि चलना होगा गेःगां, मुत्रस आघ रिजाए कर्च्छे करने से प्रे अगर संबब हो सके, बांशुरी किसी भी मैटल की हो, अगर चांदी की हो तो बहुत प्रेजूरी ने कि बहुत बढ़ी है, चोटी ही हो, या आप फ्लूट जो भी कोई होती है, जो बांस की बांसुरी होती है, भूबी आप दे सकते हैं, भगवान किष्ण जी के चर्णमा प्रे कीजिएगा, दो चमच साबित मूं के पक्षियों को डाल देगे, अब बात करेंगे, कैप्री कॉर्णियंस, मकर राशी वालों के लिए आज के राशी फ़र्क हैं, समय क्या कहता है, प्रफेशनली समय बहुत अच्छा बितेगा, काम में मन लगेगा, काम में किये के प्रयास, सफ़कता पूर्वक संपन होंगे, किसी रिष्टेदार के साथ चलिया रही, मिसंडर्स रेनिंग दूर हो जाएगी, किसी रिष्टेदार की हेल्थ के कुछ कंसर सब्सक्राइब, किसी रिष्टेदार से बहुत लंब समय से मुलाकात नहीं होई थी, बाचीत नहीं होई थी, आल अप सड़न उनकी बात, उनकी कॉल आ जाए, या आप उनको कॉल कर वेठेए, जिससे दोनों के मनों के अंदर बेहद खुशी हो जाए, इवन प्रिवार का क कोई सदस्या आपके लिए विशेश खुशकबरी का कारण भी बन सकता है, शाम को बेतर बढ़ाने के प्रयासों में सफ़ता मेरेगी, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के लिए जो सूच विचार करके पूरी डॉकुमेंटेशन को चेक करते हुए आगे बढ़ेंगे, ल जरूरत रहेंगी और प्यार के रिष्टों की नजाकत को समझना जरूरी होगा, और खान पान पे रखना होगा, ध्यान डेविंग करनी होगी, क्यार्फल हो, आज का उपाय आपके लिए क्या बनता है, किसी भी ग्रीव, मुझदूर टाइक व्यक्ति को भोजन के साथ, भो आप बात करेंगे अक्वेरियंस, कुम राशी वालों के लिए, कुम राशी वालों के लिए आज का राशी फर्ट मंद शिकता, सोच, अंदाज, कॉन्फिडेंस, गट फिलिंग, प्रेजन्टेशन स्किल्स, कॉम्यनिकेशन स्किल्स इंप्रूब करेंगे, रिष्टे आग की हिम्मत को बढ़ाएंगे, जमीन जयदात से रिलेटेड कमों में रुची बढ़ेगी, कुछ पैंडिंग काम भी आपकी इच्छा के मताबक निप्टेंगे, काम मिले जुले प्रभाब करेंगे, रिष्टेदारों के साथ मेल मिलाब बढ़ सकता है, अन और्गिनाईल यात्रा प्रिशान कर सकती है, वर्क डिस सटिस्ट्रेक्शन कुछ बेचैनी दे सकती है, इसके लिए आपको क्या करना होगा, दो हरी सबचियां धर्मस्तर में देनी है, या किसी गरीब को देनी है, दो डिफिरेंट लोगों को देनी है, दो हरी सबचियां एक को दे दीजिए, दो किसी गरीब को दे दीजिए, एक गरीब को दो दाले दे दीजिए, इस बात पर ध्यान किस बात कर रखना है, कि उसके अंदिर मसूर की दाल नहीं होनी चाहिए, लाल दाल का प्रिखिंज करना है, लाल राजमा दे सकते हैं मगर मसूर की दाल आवाइड केजिएगा, आखरी दाशी, पाईसियंस, मीन दाशी वलों के लिए आज का राशी फ़लू। समय क्या कहता है, confidence बहुत बढ़ेगा, बाते करने का अंदाज घुर सुरत होगा, इंप्रेस होंगे लोग आप से, अगर आपका ही sales के किसी area के साथ चुड़े हुए हैं, marketing के किसी area के साथ चुड़े हुए हैं, real estate के किसी sector के साथ चुड़े हुए हैं, आप आपके समय का के लिए भी समय बहुत बढ़िया रहेगा, law से related जुड़े हो लोगों के लिए भी समय बहुत अच्छा साबित होगा, totality में जो समय है, काम को लेके, patience के लिए बढ़िया है, काम को एक दिशा दिखाई जाती है, एक मुकाम पे लेके जाया सकता है, और आपके प्रयास सफल पूरर्वक समपन भी होंगे. बहुत अच्छा कोई कारिया या योजना बनने के बनते हैं पुरन योग लग्जूरिस एटम पे भी कर्चे होंगे आज क्या करना होगा स्टीम इन्हेल करें किसी भी अनाद अच्छा जो पढ़ाई में बहुत इंट्रेस्ट लेता हो जाग गरीब हो पढ़ाई के हलात ना हो अगर उसकी बुक्स, कॉपीज और पेंसल्स के साथ मदद कर सकें बहुत ही बढ़िया होगा अगर जैसे आज कल सभी बच्चे भी घरों से ही पढ़ रहे हैं अगर किसी को कोई ऐसी इलेक्ट्रोनिक चीज़ आप लेकर कर दे देती हैं जिसको किसी को कोई टैब लेकर दे ओदी दे भी लिख बडली आपक अही logical कौE यह तो था आज आजका राषिफ़ल आजका पंचांक क्रहिए और डैली के पूरकस्टी झी डेली की घरोस्कोप कीं आजका राषिफ़ल की दशफ़ाउं की जैनकर राषिफल की मैं शक करता हू हूं कि यह प्रोग्रेम आपको आया होगा और अब वक्त होगे आपसे अजाज़त लेने का कल हमारे जोतिश के इसी विशेश का रेकरम आज का राश्रिफल आज का पन्चांग में फिर होगी मुलाकात तब तक मुझे यानि एस्ट्रोलिजर डॉक्टर प्रेक्मा शर्मा को दीजीगा अजाज़त नमशकार और कर्परेसिव झाल